असलाम अलेकुम फ्रेंड्स कैसे आप सब मैं आज बना रही हूं स्प्रिंग रोल जिसके लिए मैंने नूडल्स ले लिया है और कुछ सब्जी आप आपके हिसाब से ले सकते हैं और मैंने ये तीन कटोरी मैदा गुन लिया है थोड़ा सा धनिया ले लेंगे हम और मैंने खीमा बॉइल कर लिया है मटन खीमा कर लेंगे अब हम नूडल्स उबाल लेंगे लोडल्स का पानी भी गरम हो गया है अगर दो डोई हम देल लेंगे इसमें और बहुत कम लबता है इसमें जीरा दालेंगे हरीमिक लगोरी नूडल्स का लगे ये आप अगर जालेंगे इसके हम गाजा दाल देंगे इसको थोड़ा हम भूल लेंगे नमक दालेंगे थोड़ा सा नमक आप छेस आप से लेजिए एक चम्मच हम इसमें चीरी फ्लेक्स दालेंगे एक चम्मच भूना खूटा जीरा इसे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है ऐा आधा चम्मच काली जुट पाड़ा जो राख तो देख टालेंगे इसमें आप इसके अलावा इसमें चिकन भी यूजा चाहते हो तो कर्सकते हो और और अगर आपको वेज बनाना हो तो खीलमा और चिकन को स्कीब कर सकते हो बाकि सब प्रोसेजर यही रहेंगा इसमें हम नोडल्स दालेंगे खोड़ा धनिया और तुभी ना इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आथा कि अच्छा इसमें मेरी आवाज कम हो गई थी माइक प्रोब्लम था एक चमाच रड़ चिली एक चमाच रड़ चिली एक चमाच इसे हम अच्छा से मिक्स कर लेंगे क्युम्हीं यह आपके चीज कम पिस्टाइब लें मारो प्रोबाम विय्ट से भी तोल्द चिए सब्सक्राइबश भी आपको के KIS-चारा सब्सक्राइब मातには पलीर भी मेरी दिंदेगे तो हम यह शीट सेख लेगे इसे बहुत ज्यादा नहीं सेखना है कच्छा पक्का ही सेखना है क्या हुआ है अब हम रोल धर लेंगे आटे की घोल लगा लेंगे हम कि इसे ही हम सब रोल भर लेंगे हमारे स्प्रिंग रोल तैयार हो चुके अब हमने तेल रख लिए इसे हम तल लेंगे हम इसे लाइट ब्राउन होने दख फ्राइ कर लेंगे कि इसको हम दीरे दीरे पलट लेंगे अब हम इसे निकाल देंगे कर दो दो लेंगे अब हम दालने के बाद गैस की फ्लेम को हम दो कर देंगे अब यह हमारे स्प्रिंग रोल तैयार हो चुके है अगर आपको मेरा चैनल पसंद आता है तो लाइक और सबस्क्राइब अल्ला हफीज दूआ में याद अबाइक रमyangा में याद